नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ Rohit Punetha. india news का डिजिटल चैनल inkhabar आप देख रहे हैं। बात होगी यहां पर pakistan की। एक कहावत है कि पैर पर कुल्हाड़ी मारना, लेकिन pakistan जिस तरह से हरकतें कर रहा है उसको देखकर यह कहना वाजिब होगा कि वो अपना पैर कुल्हाड़ी पर मार रहा है। 370 को लेकर pakistan की बौखलाहट इस कदर लगातार बढ़ती जा रही है कि वो एक के बाद एक अपने दुश्मन बढ़ाता जा रहा है। आप अच्छे से जानते हैं कि जब से kashmir में 370 हटाई गई है उसके बाद से pakistan ने हर दर पर अपना माथा टेक लिया है। वो चीन के पास पहुंचा, वहां से थोड़ी सी उसको उम्मीद नजर आई, यूएनएससी तक मामला पहुंचा, लेकिन उसके बाद कुछ हासिल नहीं हुआ तो चीन ने किनारा कर लिया। यूएस बहुत क्लियरली कह चुका है अमेरिका कि हम इसमें कोई इंटरफेयर नहीं करेंगे, किसी तरह का कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ये भारत का आंतरिक मामला है। रूस ने बिल्कुल खुद को अलग कर लिया है, फ्रांस ने खुद को अलग कर लिया है, और सबसे ज़्यादा उम्मीद थी pakistan को इस्लामिक देशों से, वो भी खुद को अलग कर चुके हैं। यूएई ने पूरा तरह से अलग कर लिया है। तो इसके बाद हर एक स्टेप के बाद जो pakistan की बौखलाहट है वो बढ़ती जा रही है, और अब इतना बौखला गए हैं इमरान खान कि अभी उन्होंने अपने देश को संबोधित किया और इस संबोधन में उन्होंने सीधा सवाल उठा दिया UN पर, यूनाइटेड नेशंस पर, संयुक्त राष्ट्र पर। उन्होंने इसे दरअसल एक इस्लामिक मैटर बताया और इसे इस्लामिक कार्ड के जरिए सहानुभूति लेने की कोशिश की है इमरान खान ने। उनको लग रहा है कि इस इस्लामिक कार्ड के जरिए हो सकता है कि शायद जो इस्लामी देश हों या फिर जो भारत में जो मुसलमान हैं वो कहीं ना कहीं उनके फेवर में आ जाएं। अब इमरान खान क्या कहते हैं ये सुनिए। वो कह रहे हैं कि अगर kashmir में मुसलमानों का ये मैटर नहीं होता तो पूरे देश में हाहाकार मच गया होता, पूरी दुनिया में हाहाकार मच गया होता, लेकिन चूंकि kashmir में मुसलमान हैं, उनका ये मैटर है, इसलिए यूनाइटेड नेशंस संयुक्त राष्ट्र भी इस मामले में चुप है और जो अत्याचार हो रहे हैं जम्मू kashmir में मुसलमानों पर उसको लाइमलाइट में नहीं लाना चाहता संयुक्त राष्ट्र, इसलिए संयुक्त राष्ट्र इस मामले को सुन नहीं रहा है, इसलिए इस मामले पर चुप्पी साध ली है। अब वो एक एक करके इमरान खान ने इसमें इस भाषण में सभी देशों का नाम लिया कि हम यूएस के पास गए, हम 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 रूस के पास गए, लेकिन ये सब एलीट देश हैं, ये किसी की सुन नहीं रहे हैं और इसके पीछे सिर्फ एक ही वजह है कि कि ये मामला जो है दरअसल मुसलमानों से जुड़ा है, इसलिए कोई भी देश इसमें सुनवाई के लिए तैयार नहीं है। लेकिन अब एक बात और, एक तरफ तो बुराई कर रहे हैं इमरान खान UN के संयुक्त राष्ट्र की, लेकिन दूसरी तरफ वो साथ ही साथ अपने भाषण में तुरंत पलट जाते हैं और ये कहते हैं कि अब इस मैटर को हम फिर से जो यूनाइटेड नेशंस की सालाना सभा है उसमें मैं फिर से उठाऊंगा। तो लग रहा है कि कहीं ना कहीं जो बौखलाहट है उस बौखलाहट में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गए इमरान खान, उनको पता ही नहीं चल रहा है कि मेरे को कहना क्या है, करना क्या है। एक तरफ तो UN की बुराई कर रहे हैं, कह रहे हैं कि नहीं मुसलमानों का मैटर है, इस वजह से UN जो है इस मामले में सही तरीके से सुनवाई नहीं कर रहा है, हमको सुन नहीं रहा है UN, और दूसरी तरफ कहते हैं कि इस मैटर को लेकर हम वापस UN जाएंगे, सालाना बैठक में जाएंगे। दरअसल कहना क्या चाहते हैं इमरान, ये उनको खुद ही नहीं पता है। बौखलाहट में कभी वो न्यूक्लियर अटैक की बात करते हैं, कभी उनके मंत्री भारत को युद्ध की धमकी देते हैं, उनके मंत्री भारत को युद्ध की तारीख तक बता देते हैं। और लेकिन सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि इतना सब कुछ जो इमरान खान कर रहे हैं kashmir के लिए, जिससे उनका कुछ भी लेना देना नहीं है, जो भारत का आंतरिक मसला है, लेकिन pakistan अपने आंतरिक जो मैटर्स हैं उस पर ध्यान नहीं दे रहा है। उनकी अर्थव्यवस्था कितनी गिरती जा रही है उस पर ध्यान नहीं दे रहा है। एफएटीएफ ने उसको ग्रे लिस्ट से डालकर ब्लैक लिस्ट में कर दिया, उस पर ध्यान नहीं दे रहा है। अब उसको कर्ज मिलना मुश्किल हो जाएगा, उस पर ध्यान नहीं दे रहा है pakistan. pakistan में इस वक्त क्या हालत है कि एक रोटी एक रोटी के लिए भी वहाँ के लोगों को 20 से 30 रुपए चुकाने पड़ रहे हैं, उस पर इमरान खान का ध्यान नहीं है। जो पेट्रोल के दाम हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं, एक सौ सत्रह रुपये लीटर है पेट्रोल का रेट जो अभी आ, pakistan में है, एक सौ बत्तीस रुपये डीजल का रेट है, उस पर ध्यान इमरान खान का नहीं जा रहा है। जो मुद्रा है pakistan की वो गिरती जा रही है। अगर आज की मैं बात करूं तो डॉलर के मुकाबले एक सौ सत्तावन रुपये रेट है pakistan की मुद्रा का। तो आप देखिए कि कितनी अर्थव्यवस्था डोल रही है pakistan की, कर्ज कहीं से उसको मिल नहीं रहा है, ब्लैक लिस्ट में वो डाल दिया गया है, कर्ज आगे उसको मिलेगा नहीं, लोग बिलबिला रहे हैं, भूख से तड़प रहे हैं, पीने के लिए पानी लोगों के पास नहीं है। लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान को इन सब चीज़ों में बुराई नहीं दिखती है। बुराई किसमें दिखती है कि भारत ने kashmir से, उस kashmir से जो कि भारत का अभिन्न अंग है, वहां से धारा 370 को हटा लिया। और इस बात को लेकर जो इमरान खान है, दरअसल वो नफरत के बीज बोने की कोशिश कर रहे हैं। एक और बात कही इमरान खान ने, इस दौरान उन्होंने आरएसएस का जिक्र किया और कहा कि आरएसएस जो है हिंदुस्तान में मुसलमानों को सेकंड क्लास बनाकर रखना चाहती है। इस तरह की बातें इमरान खान अपने देश में करते हुए नजर आए हैं। तो ये सोचना चाहिए इमरान खान को कि पहले अपने देश में क्या हालत है, जिस आवाम की वो बात करते हैं, जिस इस्लाम की वो बात करते हैं, जिस जिस जिहाद शब्द का वो इस्तेमाल करते हैं, अपने इस्लाम की हालत अपने देश में देख लो भैया इमरान खान की, आपके देश में क्या हालत है, लोगों के पास खाने के लिए नहीं है। मुजफ्फराबाद जाएंगे आप तो वहाँ पर आतंकी कैंप है। अभी एक ताज़ा वीडियो आया है जिसमें मुजफ्फराबाद में आतंकी कैंपों को दिखाया गया है और इन आतंकी कैंपों में आतंकी जो हैं वो बाकायदा लोगों को, नए नए युवकों को ट्रेन कर रहे हैं, उनको जिहाद की बात सिखा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हैं, इनको कंट्रोल करना चाहिए इमरान खान को। अपने देश में जो चल रहा है उसको कंट्रोल नहीं करेंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा चिंता उनकी क्या है, भारत में kashmir में 370 क्यों हट गया। और इसको लेकर इतनी बौखलाहट है, इतनी बौखलाहट है कि अपने हर नए बयान से इमरान खान जो इंटरनेशनल कम्युनिटी है उसमें अपने दुश्मन बढ़ाते जा रहे हैं। कहीं ऐसा ना हो कि एक दिन ऐसा आ जाए कि pakistan बिल्कुल अलग थलग पड़ जाए और कोई उसकी मदद करने वाला, कोई उसकी बात करने वाला तक ना बचे। नमस्कार।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।